हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका ट्रेनिंग को आरी पर आज की ट्रेन जानकारी राजस्तान के लिए एक अच्छी कबर के बारे में है यहां से एक और नई ट्रेन का संचालन किया जा रहा है तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर त्रेन जो कि दिल्ली से बार्डमेर की बीच में शुरू की गई थी और इसके लिए खासा प्रयास किया था सांसद के राज चोदरी जी ने अब एक और नई खबर बाडमेर से निकल कर ही आ रही है एक और नई ट्रेन जो की हफते में 5 दिन चलने वाली है बार्डमेर से जय की जा रही है 29 मार्च 2022 से बाडमेर से ये ट्रेन सेम टाइम पे जो दिल्ली ट्रेन चलती हो उसी के हिसाब से 9 बजकर 40 मिंट पे रवाना होगी संडे टूजडे वेर्डे से फ्राइडो सेटेडे को अगले दिन 6 बजकर 40 मिंट पे जैपुर जंक्षन पहुंच जाएगी फस्ट डिपार्चर यानि इनेगरोर रहेगा इसका मंगल वार कल मार्च 29 बजकर 202 को बाडमेर से कोच कम परजिशन सेम रहेगा सलीपर के पांस थर्ड एसी के तीन सेकंड कम फस्ट एसी के दो अन्रिजरव के चार असा लाड़ से में इस ट्रेन को 293 2022 को चला जाएगा इसका नंबर जो है वो रहेगा 2489 बाडमेर से चलेगी रात को 9 बजकर 40 मिट पे सेम स्टो पर उतर लाई बायतू बालोतरा समदड़ी लूनी जोतपुर पहुंचेगी एक बज़े एक पंदरा पर रवाना होगी उसके बाद इसके स्टो पर छोड़े बढ़ा दिये गया है अब यह ट्रेन गोटन रुकेगी मेटता रोड रेन डेगाना मकराना कुचामन सिटी फुलेरा के रास्ते ट्रेन सुबह जैपूर पहुंचेगी 6 बजकर 40 मिनट पे दूसरी ट्रेन की बात करना तो वापसी करेगी जो ट्रेन वो 2490 सुपर फास्ट किस प्रकार से रहेगी समझ नहीं आ रहा जैपूर से नो बज़े रवाना होकर रफते में 50 रख लेगी 6 बजकर 30 मिन पे बाढ़ मेर पहुंचेगी नोर्थ वेस्टन का सेम रह करेगा लेकिन यह ट्रेन फस्ट डिपार्चर करेगी बुद्दवार को इस नहीं ट्रेन के बारे में फिर बदाई देता हूं बार्ड मेर को लोगो को क्योंकि उनकी काफी लंबी डिमांड थी काफी सपोर्ट इसमें रहा है माईनी नियसांसद जी का कि एक हफ़ते के अंदर अंदर ही दिल्ली के लिए दो दिन और जैपुर के लिए पांच दिन ट्रेन चलवाने में उन्होंने कामयाभी हासिल कर रहे हैं झाल झाल झाल